अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, इस वीडियो के अंदर हमने जो है वो मुख्तलिफ़ टाइम्स के ऊपर डिस्टेंस और displacement मालूम करना है। सो अगर वो हमसे सवाल करता है कि बताओ जब टाइम जो है वो टी ओवर फोर होगा उस वक्त डिस्टेंस क्या होगा <clears throat> और displacement क्या होगा, तो वो हम कैसे मालूम करेंगे। हमारे पास you know फार्मूला है जी, एस इज़ इक्वल टू, पहले हम डिस्टेंस मालूम करते हैं, यानी एक ऑब्जेक्ट है जो कि ए से मूव करके कहाँ पे गया, बी पे। अब ये उसने नहीं बताया, वो सिर्फ ये कहेगा कि जब टाइम टी ओवर फोर होगा, टाइम कितना होगा, टी ओवर फोर, उस वक्त बताओ कि सर्कुलेटिंग ऑब्जेक्ट ने डिस्टेंस कितना तय किया और displacement कितना तय किया। तो आपको खुद पता होना चाहिए कि जब टाइम टी ओवर फोर है, it mean कि ऑब्जेक्ट जो है वो ए से मूव करके कहाँ पे गया है, बी पे। और ए वाली लाइन और बी वाली लाइन में एंगल आपको पता है नाइन्टी होता है। इसी तरह बी और सी वाली लाइन में भी नाइन्टी होगा, सी और डी वाली लाइन में भी एंगल जो है वो नाइन्टी होगा, और डी और ए वाली में भी नाइन्टी होगा। और बेसिकली ये जो लाइन है इसको हम इस circle का रेडियस कहेंगे। क्लियर हुआ? तो वो हमें कहता है कि फ़र्ज़ कर लो कि टाइम है जी टी ओवर फोर, उस वक्त डिस्टेंस मालूम करो। तो क्या फार्मूला है जी, two pi r over three sixty over three sixty into theta. तो ये वाला फार्मूला हम लगाएंगे, ठीक है। अब ये फार्मूला जो है वो हम यहाँ पे लगा लेते हैं। अच्छा, ये फार्मूला हमारे सामने है, हम इसको वैसे ही लिखेंगे, S is equal to two pi r over three sixty. अब उसने बोला क्या है कि उस वक्त डिस्टेंस मालूम करो जब टाइम पीरियड टी ओवर फोर है। इन टेबल में यही लिखा हो ना कि टाइम पीरियड कितना है, टी ओवर फोर। तो अब हमें खुद देखना है कि टी ओवर फोर कहाँ पे होगा, बी पे, यानी ऑब्जेक्ट मूव करके जाएगा ए से बी पे। इस दौरान ये अपने ओरिजिनल पोजीशन के साथ नब्बे डिग्री का एंगल बना रहा होगा। देखिए ना, पहले यूं रस्सी थी इस तरह, इधर ऑब्जेक्ट ए पे मौजूद था, ये ऑब्जेक्ट मूव करके यहाँ पे चला गया, अब रस्सी इधर है, यानी रस्सी अपनी ओरिजिनल पोजीशन के साथ कितना एंगल बना रही है, नाइन्टी का। लिहाजा हम इस थीटा की जगह पे क्या लिखेंगे, नब्बे लिखेंगे। क्लियर है? तो जब आप इसकी कैंसलेशन करेंगे, इसको देखें नाइन्टी को टू के साथ मल्टीप्लाई करवाएंगे तो वन एटी हो जाएगा, और वन एटी को थ्री सिक्सटी पे कैंसिल करेंगे तो ये बनेगा, यानी वन एटी ओवर थ्री सिक्सटी है, तो ये वन एटी जब कैंसिल होगा थ्री सिक्सटी के साथ बटे में टू आ जाएगा, और ऊपर पाई आर वैसे ही रह जाएगा, यानी पाई आर ओवर हमारे पास टू। देखें अब टू किधर गया, टू के साथ तो नाइन्टी ने मल्टीप्लाई यानी हुआ, नाइन्टी मल्टीप्लाई हुआ टू के साथ तो वन एटी हो गया, वन एटी कैंसिल हुआ थ्री सिक्सटी के साथ तो नीचे बटे में टू आ गया। अब इसमें कोई क्वेश्चन है वो पूछ लीजिए। यानी जब टाइम पीरियड जो है वो टी ओवर फोर होगा तो उस वक्त जो डिस्टेंस होगा ना वो पाई आर ओवर टू होगा, ये आप अपने टेबल में देख सकते हैं। इसी तरह जैसे आपने डिस्टेंस मालूम किया टी ओवर फोर पे, इसी तरह आप टी ओवर टू पे भी मालूम कर सकते हो, वो आपने खुद करना है। अब ये सारा टेबल मैंने नहीं करवाना, बाकी टेबल आप खुद करेंगे। यानी टी ओवर फोर जब, यानी वो कह दे कि टाइम जो है ना वो टी ओवर टू है, तब आप मालूम करो डिस्टेंस। तो उसके लिए आपने सिंपल क्या काम करना है, देखें ए से मूव करके कहाँ पे गए आप, सी पे, यानी पहले ऑब्जेक्ट यहाँ पे मौजूद था, यानी उसकी रस्सी यहाँ पे मौजूद थी, अब मूव करके ऑब्जेक्ट यहाँ पे चला गया, अब रस्सी इधर है। सो रस्सी की ओरिजिनल पोजीशन के साथ जो एंगल बन रहा है रस्सी का, ठीक है, वो 180 होगा। कितना होगा, 180। यानी ऑब्जेक्ट जब टी ओवर टू पोजीशन में होगा, यानी जब टाइम उसको टी ओवर टू गुजर चुका होगा, मतलब सी पॉइंट पे जब वो ऑब्जेक्ट मौजूद होगा, उस दौरान उसका ओरिजिनल पोजीशन के साथ 180 डिग्री एंगल होगा। अब आपने करना क्या है कि यही जो फार्मूला है इसी में हमने 90 पुट किया क्योंकि हम बी पे थे, लेकिन अगर वो टी ओवर टू पूछे तो आपने सिंपल यहाँ 180 पुट करना है, क्योंकि यहाँ पे एंगल कितना बन रहा है 180। 180 पुट करेंगे, 180 कैंसिल होगा आ, इसके साथ थ्री सिक्सटी के साथ तो टू आएगा बटे में, और ये बटे वाला टू ऊपर टू के साथ कैंसिल हो जाएगा, तो उस केस में हमारे पास आंसर आएगा जी पाई आर. कितना आंसर आएगा, पाई आर. इसी तरह जब ऑब्जेक्ट इधर से मूव करता हुआ इधर पहुंचेगा, यानी पॉइंट डी पे, और आपको पता है पॉइंट डी पे जो एंगल होता है वो 270 होता है। कितना होता है, 270, क्योंकि ए से लेके बी तक 90 और बी से लेके सी तक मज़ीद 90 और टोटल कितना हो जाएगा 180, यानी ए से लेके सी तक टोटल 180 हो गया, ठीक है। और फिर सी से लेके डी तक मज़ीद 90 और 180 और 90 कितना हो गया 270। सो यहाँ पे एंगल कितना होगा डी पे 270, तो वो आपने यहाँ पे थीटा की जगह पे 270 पुट करके उसको यानी कैंसलेशन वगैरह करके एंड पे उसका जवाब निकाल लेना। समझ आई? यानी 90 के बजाय जैसे हमने यहाँ पे 90 लिखा हुआ ना, वहाँ 270 आ जाएगा। और इसी तरह जब टाइम जो है वो टी होगा, ठीक है, तो अब ऑब्जेक्ट यहाँ से मूव करके दोबारा इधर आएगा तो कितना एंगल होगा 360, क्योंकि इधर से मूव करके दोबारा इधर आया ना तो कितना एंगल कवर हुआ 360। तो यहाँ थीटा की बजाय आप क्या लिखेंगे 360, इधर 360 आ जाएगा, तो 360 इससे कैंसिल होगा, आंसर हमारे पास कितना आएगा टू पाई आर आंसर आ जाएगा डिस्टेंस का, जो कि सरकमफेरेंस के इक्वल है। अच्छा, जिस तरह हमने डिस्टेंस मालूम किया बिल्कुल इसी तरह आप displacement मालूम कर सकते हैं उसका फार्मूला लगा के, लेकिन उसका भी एक एग्जांपल मैं आपको उसकी करवा देता हूँ किसी एक पॉइंट पे। जैसे हमने टी ओवर फोर पे इसकी कैलकुलेशन की, इसी तरह displacement की कैलकुलेशन भी हम कर लेते हैं, ठीक है जी। तो displacement का फार्मूला था d is equal to R Square root two into one minus cos theta. इसमें भी एंगल का ही आ, सारा कमाल होगा, ठीक है जी। अब देखें, अब वो हमें ये कहता है फॉर एग्जांपल कि ऑब्जेक्ट ए पे है, ए से मूव करके गया बी पे, तो डिस्टेंस तो हमने मालूम कर लिया, अब displacement कैसे फाइंड करें? देखें वही तरीका है, एंगल यहाँ पे कितना होगा 90 डिग्री, यानी जब ए से मूव करके ऑब्जेक्ट बी पे पहुँचेगा तो कितना एंगल होगा 90 डिग्री। यहाँ ये जो कॉस थीटा है, सॉरी ये ब्रैकेट लगानी थी यहाँ पे, थीटा जो है ना यहाँ आप यहाँ आप 90 पुट कर देंगे। सो ये हमारे पास आ जाएगा R square root two into one minus cos 90 degree, ठीक है। और आपको पता है कॉस 90 जो है ना वो ज़ीरो होता है, यानी इस जगह पे हमारे पास ज़ीरो आ जाएगा, ये जहाँ पे कॉस 90 लिखा हुआ है, तो ये हमारे पास आएगा R into square root two into one minus zero, क्योंकि कॉस 90 क्या होता है ज़ीरो। सो वन में से ज़ीरो को माइनस करेंगे वन ही बचेगा, और वन मल्टीप्लाई होगा टू के साथ, तो आंसर हमारे पास आएगा आर अंडर रूट टू। ये हमारे पास होगा जी displacement जब टाइम हमारे पास होगा टी ओवर फोर, ठीक है। तो इसकी कैलकुलेशन हम कर लेंगे, क्योंकि जब टाइम टी ओवर फोर होगा तब एंगल 90 डिग्री होगा, यहाँ 90 पुट करेंगे, कैलकुलेशन हमने कर ली। इसी तरह आप टी ओवर टू के लिए भी कैलकुलेशन खुद कर सकते हैं, लेकिन वहाँ एंगल कितना होगा 180, यानी आपने यहाँ पे कॉस के सामने थीटा पे 180 पुट करना है, और कॉस 180 की वैल्यू होती है माइनस वन, और माइनस वन वो वाला, और ये ऑलरेडी एक माइनस है तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी वन प्लस वन हो जाएगा, टू होगा, वन प्लस वन टू हो जाएगा, और टू इस पहले वाले टू के साथ ज़रब होगा फोर हो जाएगा, और फोर का स्क्वायर रूट हम लेंगे तो वो टू आएगा, यानी उस केस में हमारे पास डी का आंसर आएगा टू are, यानी जब ऑब्जेक्ट यहाँ से मूव करके इधर पहुँचेगा उस वक्त displacement कितना होगा टू are, और है भी टू are. देखें मैंने बोला था ना आपको ए से लेके जब आप सी तक पहुँचेंगे तो ये डिस्टेंस है, जबकि displacement ये है, ये वाला। और आपको पता है कि इस ओरिजिन से लेके इधर तक आर होता है, रेडियस ऑफ the circle, तो अगर ये आर है तो यहाँ से लेके इधर तक भी तो आर होगा ना ये वाला, तो टोटल कितना हो जाएगा आर जमा आर यानी टू are. Clear हुआ? इस तरह भी आप कर सकते हो और कैलकुलेशन से भी आपने कर लेना। इसी तरह जब वो कहे कि ए से सी तक, मतलब ऐसे तो नहीं कहेगा ए से सी तक, वो कहेगा कि टाइम है जी थ्री टी ओवर फोर, तो आपने खुद समझ जाना है कि ऑब्जेक्ट जो है ना वो यहाँ डी पे मौजूद है।
कहाँ पे? डी पे। तो इस दौरान कितना एंगल होगा? 270। आपने यहाँ थीटा की जगह पे सिंपल 270 जो है वो पुट कर देना और आगे इसकी कैलकुलेशन कर लेनी, आपका ये आंसर आ जाएगा। इसी तरह 360 के लिए भी आप जो है वो कर सकते हैं। वो कह दे कि ए पे ऑब्जेक्ट था, दोबारा ए पे आ गया, तो उसको आप जो है वो कैसे कैलकुलेट करेंगे displacement. तो उस केस में आपको पता है 360 एंगल होगा, यहाँ पे 360 पुट करेंगे कॉज के सामने, तो उसका कैलकुलेशन वगैरह करके आप उसको ईजिली कर सकते हैं। अच्छा, ये डिस्टेंस और displacement मालूम करते हुए ये आपने पूरा टेब-, टेबल जो है ना कंप्लीट करना है, और इसमें कोई भी कन्फ्यूजन हो, कहीं पे भी समझ ना आ रही है तो वो आपने मुझसे लाजमी पूछना है। Thank you.